नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज की ये वीडियो आपको अंदर से झकझोर सकती है। यह वीडियो IAS अफसर लड़की की है, IAS अधिकारी लड़की की है, उसकी दर्दनाक दास्ता की है। उत्तराखंड के देहरादून में यही तकरीबन कोई सुबह हो रही थी। शालिनी, जो कि बीकॉम अंतिम वर्ष की स्टूडेंट थी, वह कॉलेज के साथ साथ IAS परीक्षा की तैयारी भी कर रही थी। वह रोजाना की तरह कॉलेज पहुंचती है और अपनी आदत के अनुसार क्लास के गैप में अपना समय बचाने के लिए UPSC की तैयारी वाली किताबें पढ़ने लगती है। तभी वहां विवेक आ पहुंचता है। जी हाँ, विवेक, जो शालिनी के ही कॉलेज में उसके साथ पढ़ता, और आते ही विवेक ने शालिनी से पूछा, ये क्या पढ़ रही हो? शालिनी ने जवाब दिया कि यह पॉलिटी की एम लक्ष्मीकांत की किताब है। विवेक ने तुरंत ही किताब शालिनी से लेते हुए पूछा, ये कौन सी किताब है एम लक्ष्मीकांत? शालिनी से पहले इसका जवाब देती कि विवेक ने किताब के ऊपर देखकर यह पढ़ लिया कि यह IAS परीक्षा की तैयारी के लिए पढ़ी जाने वाली किताब है, और व्यंग भरे शब्दों में बोला, छोड़ो ना इसे, ये बड़े लोगों के पढ़ने की किताब है। और उससे कॉलेज के कैंटीन में चलने को बोलता है। जी हाँ, उससे कहता है कि तुम कॉलेज के कैंटीन में चलो, लेकिन शालिनी चलने के लिए मना कर देती है कि तभी विवेक उसकी हाथ से किताब लेकर दूर फेंक देता है और वहां से चला जाता है और शालिनी की आंखों में आंसू आ जाते हैं। दरअसल विवेक, जो कि शहर के नामी विधायक का भतीजा था और कॉलेज में उसको लोग भाई कहकर पुकारते थे, आज शालिनी दबे मन से कॉलेज से घर चली आती है और घर पर किसी को कुछ भी नहीं बताती, बल्कि जिस IAS की तैयारी करने वाली किताब एम लक्ष्मीकांत को विवेक ने शालिनी से छीन कर जमीन पर फेंका था, उसे घर के ही मंदिर में ले जाकर रख देती है और खूब रोती है और अंततः यह प्रण करती है कि इस किताब को वह रोजाना पढ़कर इसी मंदिर में रख देगी और मंदिर से यह किताब अब IAS बनने के बाद ही हटाएगी। और रात भर विवेक की हरकतों को सोचकर रोती रही कि सुबह हो जाती है और शालिनी जैसे ही कॉलेज पहुंचती है कि तभी कॉलेज के गेट पर ही विवेक और उसके कुछ दोस्त कलेक्टर साहिबा आ गई यह कहकर जोर जोर से हंसने लगते हैं। लेकिन आज शालिनी के तेवर बदले से होते हैं और वह विवेक को धक्के देकर आगे बढ़ती ही है। तभी विवेक को अपने जूते निकालते हुए कहता है कि ऐसे सैकड़ों कलेक्टर विधायक के जूतों के नीचे रहते हैं और अपने विधायक चाचा के बावर की धमकी देता है। अब शालिनी क्लास में आ जाती है, लेकिन अब उसका मन पढ़ाई में नहीं लगता क्योंकि विवेक ने पहले ही उसे धमकी जो दे दी थी।
और शालिनी रोते रोते घर आ रही होती है और तभी रास्ते में उसे जिले के डीएम का बंगला दिखता है, जहां बड़ी संख्या में पुलिस फोर्स डीएम के बंगले की सिक्योरिटी में लगे होते हैं, लगे नजर आते हैं। और यह सब देखकर शालिनी फिर से उत्साहित हो जाती है और यह सोचती है कि कोई कुछ भी कहे, यदि आज मैंने पढ़ाई कर ली तो ऐसे विधायक मुझसे मिलने के लिए खुद से आगे आएंगे। और विधायकों का क्या है, उनकी पावर पांच साल में आती जाती रहती है, लेकिन पढ़ाई कर मैं पूरी जिंदगी पावर में रहूंगी और समाज में जन्म ले रहे हजारों विवेक जैसे लड़कों को कानून का मतलब समझाऊंगी। और यह सोच शालिनी घर आ जाती है और आज से अपने पढ़ाई को पूरी तरह से IAS के लिए समर्पित कर देती है। यानी कि आज से शालिनी अपना UPSC के सिलेबस के अनुसार पढ़ना शुरू कर देती है और YouTube में UPSC टॉपर्स की सलाह पर प्रतिदिन दो प्रश्नों के उत्तर लिखने का अभ्यास करती है। इस प्रकार शालिनी अपने को UPSC की परीक्षा के लिए तपाना शुरू कर देती है कि इसी बीच कॉलेज के बीकॉम अंतिम वर्ष की परीक्षा का आ जाती है और शालिनी कॉलेज की परीक्षा देने पहुंचती है, लेकिन उसे यह नहीं पता था कि विवेक नाम की विपदा अभी उसकी जिंदगी में आना बाकी है। शालिनी जैसे ही कॉलेज की परीक्षा हॉल में प्रवेश करती है, वैसे ही टीचर शालिनी को रोकते हुए कहते हैं कि आप परीक्षा नहीं दे सकते। यह सुनते ही शालिनी के कान खड़े हो गए। वह पूछती है कि ऐसा क्यों है? तभी टीचर बोलते हैं कि परीक्षा फॉर्म, परीक्षा फॉर्म भरते वक्त आपने कुछ गलतियां की थी, इसी वजह से आपका परीक्षा नामांकन रद्द कर दिया गया है। वह दौड़े दौड़े प्रिंसिपल के कमरे में पहुंचती है, लेकिन वहां प्रिंसिपल नहीं मिलते। तभी उसके विवेक मिलता है और कहता है, क्या हुआ कलेक्टर साहिबा, कॉलेज के एग्जाम में ही फेल हो गई। अरे अभी IAS तो बहुत दूर है। यह सुनते ही शालिनी के को सारी बात समझ आ जाती है। दरअसल यह विवेक ही था जिसकी वजह से शालिनी का फॉर्म रिजेक्ट किया गया था और उसे एडमिट कार्ड नहीं दिया जा रहा था। शालिनी तुरंत ही पापा को कॉल करती है और पापा अपने किसी परिचित की मदद से शालिनी को एडमिट कार्ड दिलवाते हैं और शालिनी परीक्षा देती है। वहीं दूसरी ओर UPSC की प्रारंभिक परीक्षा भी नजदीक आ गई थी, यानी कि UPSC की प्रीलिम्स परीक्षा भी नजदीक आ गई थी और शालिनी UPSC की प्रारंभिक परीक्षा के लिए लगातार मॉक टेस्ट दे रही थी और उसमें उसके अच्छे नंबर भी आ रहे थे कि UPSC प्रीलिम्स परीक्षा का दिन भी आ जाता है और शालिनी प्रीलिम्स परीक्षा देती है और पहले ही प्रयास में प्रीलिम्स परीक्षा पास कर लेती है।
पहली बार में UPSC की प्रारंभिक परीक्षा पास कर शालिनी पूरी तरह उत्साहित हो गई थी और उसे पता था कि आगे के दो स्टेज यानी कि मेंस और इंटरव्यू यदि उसने पास कर लिए तो विवेक जैसे हजारों विधायक के चमचे उससे मिलने तक को तरसेंगे कि मेंस परीक्षा की तारीख भी आ जाती है। शालिनी मेंस की परीक्षा जोरों से देती है क्योंकि YouTube में UPSC टॉपर्स की जितनी भी सलाह उसने देखा था उसे बारीकी से अपनी तैयारी में जोड़ते जा रही थी और मेंस की परीक्षा भी समाप्त हो जाती है और मेंस का रिजल्ट भी आ जाता है और इस परीक्षा में भी शालिनी अपनी कड़ी मेहनत से पास हो जाती है। यह सब कुछ उतना ही जल्दी हो रहा था जिसका अंदाजा शालिनी को खुद नहीं हो रहा था, लेकिन किसी ने सही ही कहा है कि मेहनत रंग लाती है और वही शालिनी के साथ भी हो रहा था कि अब बारी थी अंतिम स्टेज की, मतलब इंटरव्यू की, कि इंटरव्यू भी होकर खत्म हो जाता है और अब शालिनी अपनी जिंदगी के हसीन पलों से कुछ ही घंटों दूर थी। ये अंतिम रिजल्ट का दिन आ जाता है। शालिनी की धड़कनें बढ़ गई थी क्योंकि यह सब कुछ पहले ही प्रयास में हो रहा था। एक लड़की जो कुछ दिनों पहले अपने कॉलेज के एडमिट कार्ड के लिए गिड़गिड़ा रही थी, उसके IAS के अंतिम पड़ाव तक पहुंचना कोई सपने से कम नहीं था कि देर शाम IAS परीक्षा का अंतिम परिणाम आ जाता है और पीडीएफ पेज में शालिनी अपना नाम शालिनी अवस्थी देखकर खुशी से रोने लगती है। जी हाँ, शालिनी ने पहले ही प्रयास में IAS की परीक्षा पास कर ली थी। जी हाँ, पहले ही प्रयास में IAS बन गई थी। धीरे-धीरे यह खबर मोहल्ले और मोहल्ले से शहर और प्रदेश में फैल गई और रिजल्ट घोषित होने के अगले ही दिन शहर के नामी विधायक शालिनी के घर आते हैं और शालिनी को कलेक्टर मैडम कहकर सम्मानित करते हैं। विधायक जी के काफी पीछे भीड़ में विवेक भी खड़ा था, लेकिन आज शालिनी कलेक्टर साहिबा हो चुकी थी और विवेक भीड़ का एक हिस्सा बनकर रह गया था। इसलिए शायद किसी ने सही ही कहा है कि देर से बनो पर जरूर कुछ बनो, क्योंकि अ, लोग आपकी समय के साथ लोग आपकी खैरियत नहीं बल्कि हैसियत पूछते हैं। जी हाँ, हैसियत पूछते हैं। आपकी हैसियत क्या है? अगर आज आपने कड़ी परिश्रम के बदौलत अपने कड़ी अपने समय को काबू पा लिया, अपने समय पर काबू पा लिया, तो कल ये समय आपका होगा, आपका, सिर्फ और सिर्फ आपका। दोस्तों, कई लोग कहते हैं कि दिक्कत आ रही है, कई लोगों के पास संसाधन होते हैं, सब कुछ होता है, लेकिन पढ़ाई में अभाव, उनका माइंड सेटअप नहीं हो पाता और कईयों के पास संसाधन नहीं होते। लेकिन दोस्तों, आप देखते हैं कि जब UPSC का अंतिम परिणाम जारी होता है तो उसमें अमीर भी सेलेक्ट होते हैं और गरीब से गरीब लोग भी सेलेक्ट होते हैं। ऐसा नहीं है कि गरीब ही सिर्फ सेलेक्ट होते हैं या फिर सिर्फ अमीर ही सेलेक्ट होते हैं, हर तबका उस रिजल्ट में शामिल होता है। तो ये मानकर चलिए, चाहे आप गरीब हैं चाहे आप अमीर हैं, लेकिन एक ही इसका एक ही तोड़ है, वो है हार्डवर्क, परिश्रम। यदि आप परिश्रम करेंगे तो ये सफलता आपसे दूर नहीं। मैं बार-बार कहता हूं, परिश्रम करिए। अगर परिश्रम ही एक ऐसे मात्र हथियार है जिससे आप सफलता पा सकते हैं। तो आज से लग जाएं, जितना हो सके उतनी किताबें पढ़ें, लिमिटेड किताबें पढ़ें और अधिक से अधिक रिवाइज करें और तोड़ दें। UPSC की परीक्षा हो गई, IAS हो गया, IPS, कोई भी, कोई भी एग्जाम के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हो, या ssc हो गया, रेलवे हो गया, कोई भी, आज नहीं तो कल वो आपके पास होगा। तो भैया करना क्या है, लगातार कंसिस्टेंसी बनाकर पढ़ते रहो। मुझे उम्मीद है यदि आप अभी हमें Facebook से सुनना है तो प्लीज इसे Facebook से अधिक से अधिक शेयर करें। यदि आप हमें यूट्यूब से सुनना है तो प्लीज यूट्यूब से भी अधिक से अधिक प्लेटफॉर्म पर शेयर करें, व्हाट्सएप अधिक से अधिक शेयर करें। चलिए तब तक के लिए धन्यवाद।